देश की पहलवान बेटियों को आपकी सरकार में दिल्ली पुलिस के लोगों ने जलील किया, बेइज्जत किया, तब आपको लज्जा, तनिक भी लज्जा नहीं आई। आपने शर्म बेच करके खा रखी है। घुटनों के बल आई मोदी सरकार। और PARLIAMENT में देश के प्रधानमंत्री आँख मार करके बता रहे हैं कैसे मारी जाती है। अरे कहाँ कहाँ देशवासियों को अपने जुमले और अपने झांसेबाजी में फंसाते रहेंगे श्रीमान। इस देश के ये संघियों की कुर्सी और अय्यासबाजी खतरे में पड़ गई है। विश्व गुरु की विश्व का सबसे बड़ा महामूर्ख देश बन चुका है। कि अभी देखिए कहाँ कहाँ घुटने टेकेंगे, कितने बार रोएँगे।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से 2023 खत्म होने को है और 2024 आने वाला है, उसके शुरुआती दौर से अगर देखा जाए तो पहलवानों का पहले प्रदर्शन होता है JANTAR MANTAR पर, लगभग वो बैठे रहते हैं, उसके बाद भी उनकी नहीं सुनी जाती है। और अब जो मामला सामने आया है कि जो खेल संघ द्वारा, अ, जो महा, जो खेल संघ द्वारा जो नव, नवनिर्वाचित संघ है जो पहलवानों का, उसको निलंबित कर दिया गया है और साथ ही साथ जो अध्यक्ष बने थे SANJAY SINGH, उनको भी निलंबित कर दिया गया है। इसी चीज़ पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं CHURVEDI जी। सर, क्या कहेंगे इस पे आप, ये सही हुआ कि गलत हुआ?
घुटनों के बल आई मोदी सरकार। आने वाले लोकसभा में अपनी पराजय को देखते हुए जाट समुदाय के सामने घुटने टेक दी है। सेम इसी तरीके से किसान आंदोलन जब अपने आखिरी चरम पे था, उत्तर प्रदेश और तमाम स्टेटों में चुनाव थे और घुटने टेकते हुए देश के माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र दामोदर दास मोदी उर्फ राजा बाबू ने कहा कि मेरी तपस्या में कुछ चूक हो गई है। अरे कहाँ कहाँ देशवासियों को अपने जुमले और अपने झांसेबाजी में फंसाते रहेंगे श्रीमान। ये देश पढ़े लिखों का है, कुछ देर तक तो इनको <laughs> बनाया जा सकता है, लेकिन हमेशा <laughs> नहीं बनाया जा सकता। देश की जनता आपकी हर कलाकारी को समझ गई है। आप महिलाओं का सम्मान नहीं करते, आप बेरोजगार नौजवानों का सम्मान नहीं करते, किसानों का सम्मान नहीं करते, खिलाड़ियों का सम्मान नहीं करते। बजरंग पूनिया जो पद्मश्री पुरस्कार मिला था, प्रधानमंत्री आवास के सामने सड़क पर अपना जो है मेडल वहीं छोड़ करके चले गए। उसके बाद देश की पहलवान बेटियों को आपकी सरकार में दिल्ली पुलिस के लोगों ने जलील किया, बेइज्जत किया, तब आपको लज्जा, तनिक भी लज्जा नहीं आई। आपने शर्म बेच करके खा रखी है। तो थोड़ी भी आपके वहाँ विवेक बिंद्रा जो है सिख समुदाय के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में भद्दी टिप्पणी करता है, उसका जो है आपकी टोल आर्मी जो है सपोर्ट करती है। आपको शायद सिख समुदाय के बारे में ज्ञान नहीं होगा, संघ की शाखा चलाना आप भूल जाएँगे। और न हो तो जनरल बैदा की की स्थिति का इतिहास पढ़ लेना और स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी की का इतिहास को देख लेना उन्नीस सौ चौरासी में। उसके बाद भी नहीं हो तो आप देख लेना कि काबुल अफ़गानिस्तान के पठानों को सरदार हरि सिंह नलवा महाराजा रणजीत रणजीत सिंह के सेनापति से तलवार पहना दिया। तो इस तरह से मत कीजिए कि देश में गृह युद्ध की आग भड़के, बेरोजगारी किसी भी देश के लिए अभिशाप साबित होती है। एक बार आप ईवीएम हटा करके बैलेट पेपर से चुनाव देख करा करके देख लीजिए, इस देश का युवा बेरोजगार नौजवान, पढ़े लिखे विद्यार्थी, महिलाएँ, किसान, छोटे मझोले व्यापारी आपको वोट नहीं देंगे और आप पचास का भी आंकड़ा नहीं पार कर पाओगे। कब तक चुनाव आयोग के पीठ के पीछे छुप करके आप इस तरह की घिनौनी कुकृत और देश को आपने तो आर्थिक रूप से दिवालिया बना डाला है, कंगाल कर दिया। अभी जो रिपोर्ट आई है, पढ़ने को मिली है, देखने को मिली है कि 2014 से पहले जो सरकार थी माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की, वो सरकार चौवन हजार चौवन चौवन लाख करोड़ कर्जा छोड़ करके, विदेशी कर्जा छोड़ के गई थी। और आप नवे साल में दो लाख दो सौ लाख और पा, पाँच हजार करोड़ आप जो है कर्जा उठा चुके हैं। आज तो हमारे देश में पैदा होने वाला बच्चा जो छः महीने बाद भी पैदा होगा वो भी डेढ़ लाख का कर्जदार होगा। आपके कुकर्मों की तो यही तो है। और देखिए, न इस देश का हिंदू खतरे में है, न मुसलमान खतरे में है। इस देश के ये संघियों की कुर्सी और अय्यासबाजी खतरे में पड़ गई है। मेरे कहने का अभिप्राय ये है कि अभी देखिए कहाँ कहाँ घुटने टेकेंगे, कितने बार रोएँगे। देश का पीएम रोता है।
लेकिन लेकिन अब तो मतलब कार्रवाई मतलब सुना जा रहा है ना सब पहलवानों का भी सुना रद्द कर दिया गया SANJAY SINGH को भी और पूरा जो संघ था उसको रद्द कर दिया गया तो धीरे धीरे सुन तो रहे हैं।
बृजभूषण शरण की गिरफ्तारी हुई नहीं हो सकती, क्योंकि दस सीट हरवा देगा, आप गिरफ्तार नहीं करा सकते हो। मणिपुर की बेटियों को न्याय मिला? नहीं मिला।
आप बताइए, इनका जो वहाँ का मुख्यमंत्री है, कौन यादव है, मध्य प्रदेश का, वो भग करके इनके शरण में आया है। वहाँ तो मामा बगावत कर गए हैं, लाडली बहनों ने मामा के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाया। आपकी गारंटी तो सब जो है लफा लफाजी और जुमलेबाजी साबित हो रही है। जो लाडली बहनों को पुरस्कार आप घूस दे रहे थे वोट लेने के लिए, वो सब योजनाएँ समाप्त कर दी। साढ़े चार सौ की जगह जो सिलेंडर का आपने रखा था वो भी समाप्त कर दिया। हाँ, इस देश की जनता के साथ मध्य प्रदेश, राजस्थान या छत्तीसगढ़ में जो पहले हुआ था अब होगा, क्योंकि अपर कास्ट के मतदाताओं या उनके नेताओं की हत्या करवाने में से आप लोगों को गुरेज नहीं है। अभी करणी सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष वहाँ पर राजस्थान में जो भाजपा सरकार बनने की घोषणा हुई, मार दिया गया, कुछ नहीं हुआ, गिरफ्तारी हुई, ले दे के समाप्त। मेरे कहने का अभिप्राय ये है कि उत्तर प्रदेश में जब भाजपा की सरकार आती है तो ब्राह्मणों की हत्याएँ होती है, लेकिन ब्राह्मण मूर्ख मूर्ख ऐसी कौम है पत्थरचट्टा जो मानने को तैयार नहीं है। तो मेरे कहने का अभिप्राय ये है कि पूरा देश आर्थिक रूप से दिवालिया हो चुका है, सिर्फ औपचारिक घोषणाएं हैं। आने वाली सरकारों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, चाहे सरकार किसी की बने। देश की बदहाली को सुधारने में कम से कम बीसों साल लग लग जाएंगे, तब स्थिति अर्थव्यवस्था पटरी पे आ सकती है।
जो सभापति की मिमिक्री करी गई थी उसमें उपराष्ट्रपति ने ये भी तो जो उनकी मिमिक्री हुई थी उन्होंने बोला तो है कि तो पूरा जाट जो लोग हैं उनका अपमान हुआ है, साथ में किसानों तक का अपमान करा गया है।
आप बताइए, जो जाटों की बेटियां थी, रेसलर बेटियां थी, वो जाट समुदाय की नहीं रही होंगी? जो साढ़े सात सौ किसान मरे उसमें जाट और किसान तो नहीं रहे होंगे, सब पंडित जी रहे होंगे। अरे कम से कम उपराष्ट्रपति जी को सोचना चाहिए, समझना चाहिए। और कहावत है कि हिंदुओं में सत्तर अस्सी साल के बाद बुजुर्ग का मानसिक हालत खराब हो जाता है, दिमागी रूप से वो दिवालिया होने लगता है, तो उसका असर दिखाई देता है। कहावत यह है कि टूटी खाट और झुका हुआ जाट, जाट समाज को पसंद नहीं है। तो हमारे माननीय उपराष्ट्रपति जी नरेंद्र मोदी जी के सामने इस तरह से करते हुए दिखाई देंगे। अगर उनकी मिमिक्री हो गई तो कौन सा तुम्हारा आपकी नकल उतारी गई है, कॉपी की गई है, ये भी एक कलाकारी है।
हम्म, तो ऐसे मिमिक्री करेंगे और वहीं राहुल गांधी उनकी वीडियो बनाएंगे उधर।
तो अच्छा ही बताइए, तमाम जगह नाच होती है, खेल खिलाड़ी खेल दिखाते हैं, क्रिकेटर है, उनका वीडियो नहीं बनाया जाता है। तो अगर कोई कलाकार अपने कला का प्रदर्शन कर रहा है, वो भी माननीय, तो अगर किसी ने वीडियो बना लिया तो इसमें धनखड़ साहब को खुश होना चाहिए कि इनका प्रचार प्रसार हो रहा।
हम्म।
और देश के प्रधानमंत्री पचास लाख की गर्लफ्रेंड, CONGRESS की विधवा, काऊ, तमाम तरह के प्रवचन जो बोले हैं उसके बारे में क्या धनखड़ साहब को का क्या ख्याल है?
हम्म। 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 हम्म।
और PARLIAMENT में देश के प्रधानमंत्री
हम्म।
आंख मार करके बता रहे हैं कैसे मारी जाती है, कौन सा डीपर। वैसे माननीय प्रधानमंत्री आंख मारने में भी कलाकार है।
हम्म।
हाँ, इसको जा
प्रधानमंत्री आंख मारने में कलाकार हैं कि देश को आगे बढ़ाने में कलाकार हैं?
अच्छा, दो लाख दो सौ पाँच लाख करोड़ रुपया कर्जवा किसने लिया?
हम्म। हम्म।
किसने लिया?
तो देश का विकास करने के लिए तो लिया है ना, देश को आगे बढ़ाया है, विश्व गुरु बन चुके हैं वो।
अरे कौन सा कौन सा विश्व गुरु कि विश्व का सबसे बड़ा महामूर्ख देश बन चुका है।
हाँ।
विश्व गुरु किस मामले में? जुमलेबाजी में, ठगी में, बलात्कार में, गोधरा कांड करवाने में, पुलवामा करवाने में किसमें बन चुका है? यही तो मैं जानना चाहता हूँ। जिस देश के प्रधानमंत्री को सवाल विहीन संसद, विपक्ष विहीन संसद चाहिए, सवाल विहीन प्रेस चाहिए, उस देश के प्रधानमंत्री से आप क्या आशा कर सकते हैं?
हम्म।
कम से कम अकबर बादशाह इनसे कम, इनसे अनपढ़ था, लेकिन इनसे बेहतरीन था कि अपने इर्द गिर्द विद्वानों की मंडली रखता था।
हम्म।
इनके वहाँ, इनके इर्द गिर्द तो मूर्खों की मंडली है।
हम्म।
तब ना देश आर्थिक रूप से दिवालिया होते जा रहा है।
हम्म।
आपको भागलपुर में मेडिकल कॉलेज में एम्स खुला है, देख के आइए, बिहार वाले बड़े इलाज करा रहे हैं।
हम्म।
उनको एम्स आने की ज़रूरत नहीं है, पीजीआई जाने की ज़रूरत नहीं है, वही खुले मैदान में इलाज हो रहा है।
हम्म।
किसी पेड़ से एक्सरे ले, ले लिया जा रहा है, आ कोई कुकुर जो है काट के ऑपरेशन कर दे रहा।
हम्म। आप लोग एक बड़ा सवाल उठा रहे हैं कि ईवीएम से चुनाव नहीं होने चाहिए, बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए। जब आपकी सरकार थी, आपकी ही सरकार, CONGRESS सरकार ईवीएम लेके आई और अब वही वो कह रही है कि ईवीएम से चुनाव नहीं होने चाहिए, क्यों?
जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की सरकार थी, अटल जी की सरकार गई थी, पीएम इन वेटिंग माननीय अटल बिहारी वाजपेयी इसके खिलाफ आंदोलन किए थे कि नहीं? तब ये मुख्यमंत्री थे, इन्होंने आंदोलन किया था कि नहीं?
हम्म।
इन्होंने ही कहा था कि जिस देश का रुपया गिरता है उस देश के प्रधानमंत्री की इज्जत गिरती है। अब तो छियासी पार हो गया है, छियासी सत्तासी रुपये रहेगा या अट्ठासी रुपये रहेगा तो एक डॉलर मिला।
ये सब कोरोना आने की वजह से हुआ, क्योंकि कोरोना के समय में वो लॉकडाउन लगा दिया गया तो लोग घर से बाहर ही नहीं निकले, सब कुछ घर बैठे बैठे जो सेविंग्स थी उसी से अपना घर चला रहे थे।
अच्छा, कोरोना को जैसे हो गया, कोरोना नौ साल था,
हम्म।
नौ साल कोरोना लॉकडाउन लगा था। तो मेरे कहने का प्राय है, जब इतने कम दिनों कोरोना था, टाटा और क्या अंबानी और गौतम ADANI का बैंक तो कम नहीं पड़ा, उन्हीं उन, उनका कैसे इजाफा होता रहा? आप बताइए, तमाम बैंक डूब कैसे रहे हैं, क्या कारण है? आपको क्या ज़रूरत आन पड़ी है, विपत आन पड़ी है? कुछ चुनाव आयोग को अपने कब्जे में लेकर के आप जो है डिक्टेटरशिप चलाना चाह रहे हैं। अरे ईमानदारी से जनता चाह रही है, देश के तमाम विपक्षी पार्टियां चाह रही हैं, तो आप बैलेट पेपर से कराओ, आपको जनता पसंद करेगी, आपको वोट देगी, नहीं करेगी नहीं देगी। तो इनको तो डर है कि मैं सत्ता से जो बेदखल हुआ तुरंत तिहाड़ जेल में स्थान सुरक्षित हो जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो सभी चीज़ों के जवाब दिए हैं इन्होंने, सारे प्रश्नों के उत्तर बहुत स्पष्ट तरीके से दिए हैं। आप इनकी बात से सहमत है कि नहीं, हमें ज़रूर बताएगा। धन्यवाद।